के कैप्टन Babar Azam ने अपनी captaincy से resign दिया है। जी हाँ दोस्तों, अब ब्रेकिंग न्यूज़ पाकिस्तान की तरफ निकल के आ रही है। Babar Azam जो कि अभी उनकी एज इतनी नहीं थी, ट्वेंटी नाइन ईयर्स के ही थे वो, काफ़ी अच्छे कप्तान आगे बन सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान के जो प्लेयर्स और जो मैनेजमेंट जो पीसीबी है उन्हें ज़्यादा सपोर्ट नहीं कर सकी, क्योंकि Babar Azam अभी उनतीस साल की ही एज में वो तीन से चार साल पाकिस्तान की कप्तानी की है। और साथ ही साथ यहाँ से वर्ल्ड कप के जो टी ट्वेंटी के सेमीफाइनल में भी लेके गए थे अपनी टीम को और वर्ल्ड कप के फाइनल में भी अपनी टीम को लेके गए थे। यहाँ इंडिया में आने के बाद उनका परफॉर्मेंस ये भी हो सकती है कि पाकिस्तान के कुछ प्लेयरों ने उनका साथ नहीं दिया और जो एक्स प्लेयर हैं वो जो कि अपने न्यूज़ मीडिया पे बैठ के जिस तरह से Babar Azam की बातें करते थे, इस तरह से कप्तानी नहीं हो सकता है कि Babar Azam की कप्तानी में काफ़ी फॉल्ट हो, काफ़ी कुछ सीखना बाकी है, लेकिन जिस तरह से वहाँ के मीडिया ने उन्हें बैकफुट पर ढकेला और उन वही प्रेशर था कि इस वजह से वर्ल्ड कप के बीच में ही उन्हें कुछ बहुत सारी वजूहात सुनने को मिल रही थी। रमीज़ राजा का जो आज वीडियो आया, उन्होंने साफ साफ बोला है कि Babar Azam काफ़ी अपसेट थे और वो खुद से ही कप्तानशिप छोड़ना चाहते थे, लेकिन उन्हें ऑफ़र भी किया गया था टेस्ट की कैप्टनशिप के लिए, लेकिन उन्होंने कहा कि मेरे पापा को पूछ के मैं बोलता हूँ, लेकिन उन्होंने सारे फॉर्मेट से अपनी कप्तानी को resign कर दिया है। ये अच्छी भी खबर है क्योंकि जिस तरह से Babar Azam का फॉर्म अच्छा है, लेकिन लोग उन्हें क्रिटिसाइज़ करने में लगे होते हैं। चाहे Babar Azam अच्छा करे या चाहे Babar Azam बुरा करे, Babar Azam का नाम तो हमेशा ही रहता है। जिस तरह से वहाँ के टी ट्वेंटी का कैप्टन शाहीन शाह अफरीदी को बनाया है और टेस्ट का कैप्टन जो कि शान मसूद, जो कि टीम में कभी आते हैं या नहीं पता नहीं, लेकिन उन्हें टेस्ट का कैप्टनशिप दी गई है। देखते हैं आगे चल के क्या होता है, क्योंकि इस तरह के जो भी कंट्रोवर्सीज होती है वो हमेशा पाकिस्तान के प्लेयरों के साथ होती है। और captaincy हटने के Babar Azam का फॉर्म देखते हैं कैसा रहता है। Babar Azam क्या अपने माइंड को स्ट्रांग रखते हैं, क्योंकि अगर वो अपने माइंड पर कैप्टनशिप जाने का दबाव फील करेंगे तो उनके खेल पर भी असर पड़ेगा। देखते हैं जो कैप्टन चेंज किए हैं वो आने वाले दिनों में कितने कारगर साबित होते हैं, कितने इफेक्टिव होते हैं, क्योंकि आपको यहाँ से पता चलेगा कि पाकिस्तान की क्रिकेट किस ओर जा रही है। क्योंकि जिस तरह से Babar Azam की अपनी twenty year twenty nine year ही एज थी, इस एज में उन्हें कैप्टनशिप दिए थे, लेकिन वो हो सकता है कि वो मेजर टूर्नामेंट नहीं जीत पाए, लेकिन वो Babar Azam अकेले ही नहीं जिता सकते, क्योंकि वहाँ पर आपको ग्यारह प्लेयरों का साथ चाहिए होता है। बॉलिंग में, फील्डिंग में, बैटिंग में एफर्ट दिखाना होता है। Babar Azam के जब कैप्टनशिप बनने के बाद यहाँ पर एफर्ट ही बंद हो चुका है, क्योंकि जिस तरह से शाहीन शाह अफरीदी अपने बॉलिंग से पहले ओवरों में एक दो विकेट काटते थे, लेकिन यहाँ पर विकेट लेस जा रहे हैं और उनकी गेंद में कोई भी इफेक्टनेस दिख नहीं रही। आपको क्या लगता है क्या Babar Azam को captaincy से हटाने से पाकिस्तान का मुकद्दर चेंज होगा या इतनी सी घटिया सोच यहाँ की पॉलिटिशियन का Babar Azam शिकार बने। जहाँ दोस्तों, बस वीडियो के ज़रिए आपको इतना ही बताना है कि एक अच्छा सा प्लेयर को इस तरह से आप जो माइंड में प्रेशर ला के जो किया है वो गलत है, क्योंकि इससे आने वाले प्लेयर को भी लगेगा कि यहाँ पर सिक्योरिटी नहीं है, हमें कभी भी टीम से निकाला जा सकता है, कभी भी यहाँ पर दबाव बनाया रखता है। इस तरह के जो इंसिडेंट होते हैं वो प्लेयर के लिए गलत मैसेज देते हैं और इस तरह का मैसेज, गलत मैसेज आपने अगर टीम को दोगे तो टीम का मोरल डाउन होगा और टीम यहाँ से कभी भी उठ नहीं पाएगी। आपको भी ये जो पीसीबी को सोचना चाहिए था कि जिस तरह से वो अपने टीम को चला रहे हैं वो सही तरीका नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान के प्लेयर इतने कुछ स्ट्रांग नहीं है कि वो आके फटाक से अपना जो कि इम्पैक्ट दिखा सके। देखते हैं अब Babar Azam की captaincy जाने के बाद पाकिस्तान का फ्यूचर कहाँ जाता है और किस तरह के प्लेयर आके डोमिनेट करते हैं या फिर पाकिस्तान को और पीछे ले जाते हैं। इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना और अपना ख्याल रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। बाय दोस्तों।